जी बिसमिल्ला रहुलराहिम असलाम उलेकूम आइज एंड टूड़े आइम गोगी तो एक्स्प्लेंट डिफरेंस बटीवीन सिंपल एंड कंपॉर्वॉंट इंटरस्ट इस वीडियो में आप क्या समझेंगे आप सिंपल रहों कंपॉर्वॉंट इंटरस्ट का फरक देखे के लिए इन टरंस को समझना बहुत ज़िए जो पहली टरम हमारे हैं आपस फो फैसे निया हैं किसी से कर्दा लेते हैं यह किसी से कर्दा देते हैं इसको हम उर्दू में 13600 कहते हैं यहां पैसे जो हमने बैंक से या किसी से करदर दिया। तो इसको हम कहते है दिश अब का है रेड रेड इड्र और कि उर्दू में शरॉप कानि मतलब है कि एसा रेड जिस पर बैंक हमें करदर देता है ये जो फिक्स होता है वैसे तो जो कराची स्टाइव कि अक्चेंज है वहां पर रेड उडाना की भन्याक चेंज होता है लेकिन हमरा स्ट है भुमरा स्ट के लिए या मारा tätä कि वो कराद की स्ट को unit है तो वह फिसत की परसंटेज लगा इसके भचानी नहीं है का कितने दो साल एक साल तीन माह चेंञा हो गया छे माह या बाडा माह ओगया इस तरह भी यह निके आप मंतली भी कर्दा ले सकते हैं तो यह जो होगा आपका यह मैंशाजाए है आप क्या करेंगे इन यह इनकी यह नहीं कि हैंगा करेंगे वह आप क्या बन जती है माउड अगर आप हाली एक जार वापस करेंगे तो गाहए सिम्पल प्राफिट अब आए यहीं कंपाउंड प्राफिट की तरफ कंपाउंड प्राफिट का फारूमला हमारे पास एक यह मैं लिखेरी compound interest c i e same way principle का मैंने शाड लिए पी मैंटिप्लेफ वन प्लस और डिवाड़े रवे 100 n कूपर पावर है फिर ब्रेकल का मैंने पी मायंस कर दिया अगर यहां से मेंट पे डिरेक्ट पी मायंस कर दो तो यह मेरे पास क्या बादा compound interest का फामला बन जाता है यह प्रिंसिपल हो गया यह रेट हो गया यह नमब्रावियर हो गया इसको कालकुलेट गड़ा काड़के तो हम compound interest डिरेक्ट ही यहां से निकाल सकते हैं तो यह हमारे पास compound interest तो अब अगर हमने compound amount निकाल ली है compound amount मतलब कि आपने कितने पैसे वापस कर करने हैं जिनके एक लाग रुप्य लिया है एक लाग के ओपर दो साल बार या तीन साल बाद कितना यानका टोटल आपने वापस करना है उसके लिए हमारे पास जो फार्मला वो compound amount का है उसमें आप पी को माइस नहीं करें कि पास पी माइस नहीं करें कि तो हमारे बास क्या इनल्मान है, क्मा है . अब देखें कि नहीं करें कि थो आप सकते हैं , उनल्मान है तो अब काटि कमउंड इंट्रश्ट में जो सींपल इंट्रश्ट है है इस पे आप हर साल प्रिंसिपल के अपर ही इंट्रस्स देएंगे mean के आपका जो interest जो आएगा वो हर साल सेम ही आएगा यहिए आपने पहले साथ 10,000 दी है दूसरे साल भी 10,000 दी है अगर बैंक का रेट चेंज नहीं होता अगर बैंक का रेट 10 भी से चाड़ रहा है तो पहले साल भी आपका अतुना आएगा दूसरे साल भी उतना तीसे साल भ बाड़ गया तो बड़ भी सकता आपका यह था हमारे पास सेमारे इंटरस्त हैं यानिके आप हर साल प्रिंसिपल के उपर ही जांगे आप कंपाउंडिए पहले जम्माओंगा फ़लन गया एक लाग डाध़ आपके अपने दोबारा फिर प्राफट देना है इसका मतलब कि प्राफट के उपर फिर आप तहुत है इसमें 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 प्राफट कारके फिर उसके और आपप इंटरस्ट नकाल तो ये था मेंट डिफरेंस कंपॉंट और सिंपल पराफिट का सिंपल पॉराफिट का थोड़ा यू छोटा था हमयश्या Courtney यह कंपॉंट पर पॉदह गूंब्स की यूज करती हैं को यह कि कोई इससे ज्यादा पाईदा होता तो इंशाला कि अ यह ऊद्छ को ना सिंपल हमारे बुच्छे इसको 1000 लिख लिख लें इसको शरा लिख लें इसको टाइम लिख लें फान मेरा रभा एक्र अरब कर देंगे तो यह मारे पास क्या गता ती निच जैए अगर इसकी यह कि यह महरे पास सिंपल प्राफिट आ आया सिंपल प्राफिट टीनध नहीं हुआ गया हमारे पास आप श्रौन प्रैसिस्टा हम इसी इसे में करते हैं का काम पाउंड में प्रॉट ही आपका उर्दो मीडियों वाले का वही फारमला परा नहीं अब देखें दास हजार इदर आ गया प्रिंसिपल की जगा पे रुबान प्लस टैन जो रेड है वो आप लिखेंगे और बहार जो एन नमबरा मुद्ध जो आपकी तीन है वो तीन आप बाहर लगा लेंगे पहले इ रिवायड करेंगे यह 0.1 आदेगे इसको 1 में प्लस कर लेंगे 1.1 आगया तो इसकी पावर 3 ले ले लिए आपने यह होड़ेगा 1.331 इसको आपने 10,000 से मल्टिपैक कर लें तो यह होड़ेगा 13,310 अब आप देखें कंपॉंड इंटरस्ट यनके कंपॉंड में आप हमा साद्गा मुनेंट है अपका यहा हो 3000 आप है, यह रिए आपका 3,010 आए, सिंपल प्राफ़र्ट कम है, कंपॉंड में प्राफ़र्ट की यह ब罻 रिए यह हमादेट आप हमादेए नसे में चान कारें आपा Twice में आप क्लिरो आप हैं झाल झाल